कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव, आप मेरे साथ देख रहे हैं बात अपने देश की। दोस्तों, बात अपने देश की इसलिए इस प्रोग्राम का नाम रखा गया है, इसका सीधा उद्देश्य हमारे देश से है और होना भी चाहिए, देश सर्वोपरि है और देश सर्वोपरि होने के साथ देश हर उस नागरिक का है जो इस देश में निवास करता है, देश का निवासी है। कि जब तक अगर आपको आपके अधिकार ही ना मिले, अगर आपको आपके मौलिक अधिकारों से सामना ही ना करना पड़े, आपको आपके संवैधानिक अधिकार ना दिए जाएं, आपको आपका मानवाधिकार ना दिया जाए, तब तक किसी देश में लोकतंत्र की कोई बात ही नहीं होनी चाहिए। पर सबसे बड़ी बात यहां पर यह है कि जिस तरह से लोकतंत्र का चौथा स्तंभ यानी पत्रकारिता, मीडिया, दोस्तों मीडिया क्या करती है? आम आदमी कुछ भी कहे, आज अलग अलग संबोधन होता है, कोई मीडिया की तारीफ करता है, कोई मीडिया की बुराई करता है, कोई बताता है गोदी मीडिया। तो मैं उन सभी लोगों को ये जवाब देना चाहूंगा, अरे मीडिया ही तो है जो खबरों का आदान प्रदान करती है। अगर मीडिया ही नहीं होगी तो आप अखबार में खाली पेज ही पढ़ेंगे। अगर मीडिया नहीं होगी तो अखबार के खाली पेज ही आपकी सुबह की चाय के साथ होंगे। मीडिया ही नहीं होगी तो हर मैगजीन खाली होगी, और मीडिया ही नहीं होगी तो टीवी स्क्रीन पे क्या देखेंगे। पर सबसे बड़ी बात यह है कि हम इन तमाम चीजों को भूल के केवल केवल मीडिया को दोषारोपण करते हैं कि मीडिया ने ये किया, मीडिया ने ये किया। किसी का कोई काम होता है तो उसको मीडिया ही याद आती है, कोई समस्या होती है तो मीडिया ही याद आती है, कोई बात होती है तो मीडिया ही याद आती है, पुलिस काम नहीं करती तो मीडिया ही याद आती है, जन समस्या होती है तो मीडिया ही याद आती है। पर जब मीडिया को दिक्कत होती है तो कौन आता है? कोई नहीं आता। उस समय मीडिया की समस्या के लिए कोई नहीं आता। अगर मीडिया पर हमला होता है कोई बुद्धिजीवी अपनी राय नहीं देता। राजनीतिक राय तो बहुत होती है, बयानबाजी बहुत होती है, पर आम जनता मीडिया के लिए क्यों सपोर्ट में नहीं आती? क्यों मीडिया को अलग अलग नामों से संबोधित करते हैं? क्यों मीडिया में दर्द नहीं ढूंढते हैं? वो मीडिया जो बहुत कम मानदेय में लोगों के लिए काम करती है, वही खबरों का आदान प्रदान करती है, वही लोगों को जानकारियां देती है, चाहे पोर्टल हो, चाहे अखबार हो, चाहे मैगजीन हो, चाहे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो या वेब मीडिया हो, इन सारी मीडिया का एक ही उद्देश्य होता है कि आम जनता तक हर खबर पहुंचे, छोटी छोटी बड़ी से बड़ी खबरें कई प्रकार की होती है, चाहे वो राजनीतिक हो, सामाजिक हो, पर उनका सीधा सीधा संबंध जनता से होता है कि जनता ही समाज में ही एक अंग है और जनता से ही समाज बनता है।
पर बात यहां पर जब आती है, जब इस मीडिया के साथ जब कुछ होता है तो किसी भी जन संगठन की, किसी भी पब्लिक की, जनता की आवाज नहीं आती, समर्थन नहीं आता है। केवल एक राजनीति के तहत विपक्ष के लोगों के बयान जरूर आते हैं। सुनते हैं वो बयान जो लखीमपुर के जो कांड के जो आपके आरोपी रहे हैं, जिनका नाम रहा है, उनके जो पिता हैं, जो केंद्रीय गृह राज्य मंत्री हैं, उनके द्वारा आज एक मीडिया कर्मी के साथ अभद्रता की गई, उसको देखते हैं, उस पर क्या राजनीतिक बयान आए हैं, सुनते हैं।
देखिए, ये तो होना था, घमंड सड़ सड़ के बोल रहा है। और जो सरकार निरंतर पत्रकारों का उत्पीड़न कर रही है, लोगों की आवाज को दबाने का काम कर रही है, वो तो आप सब लोगों ने देखा। जब प्रियंका गांधी जी मिलने जाना चाहती हैं, उनको रोक लिया गया, लाकर सीतापुर में बंद कर दिया गया। एक पत्रकार साथी ने नमक रोटी के सवाल को मिर्जापुर के मामले को उठाया था, क्या हुआ याद है आपको? उसको जेल भेज दिया गया। तो मैं समझता हूं कि जब एसआईटी ने स्पष्ट कर दिया कि हत्या के आरोपी और दोषी पिता और पुत्र हैं, गृह राज्य मंत्री और उनका बेटा आशीष मिश्रा, तो फिर बर्खास्तगी क्यों नहीं? सावधान, अभी प्रधानमंत्री जी लाइट एक्शन कैमरा में व्यस्त हैं। जब ब्रांडिंग से और पिक्चर से खाली हो जाएंगे तो फिर शायद उत्तर प्रदेश के और देश के बारे में सोचें। पत्रकारों के साथ इस तरह का दुर्व्यवहार।
भारतीय जनता पार्टी के भारत सरकार के मंत्री पत्रकारों को खुलेआम गाली दे रहे हैं, धमकी दे रहे हैं, फोन पे रिकॉर्डिंग बंद करने की धमकी दे रहे हैं, उनको हाथापाई कर रहे हैं और यहां तक कि बदतमीजी और गालियों पर उतर आए हैं, जो कि किसी भी डेमोक्रेटिक प्रक्रिया में एक्सेप्टेबल नहीं है। मुझे लगता है कि ये जो फ्रस्ट्रेशन है, जो डेस्परेशन है, वो उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की सरकार की विदाई की तिथि तय हो गई है। भारतीय जनता पार्टी की सरकार सौ दिन की सरकार नहीं बची है, सिर्फ इसी बात से फ्रस्ट्रेट होकर के और जैसे जैसे सच्चाई देश के सामने आ रही है, प्रदेश के सामने आ रही है, जिस तरह भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने किसानों के ऊपर गाड़ियां चलाई, रौंद दी और कानून का शिकंजा जैसे जैसे उन पर कसता जा रहा है, वैसे वैसे उनकी अभद्रता और उनका दुर्व्यवहार बढ़ता जा रहा है। उत्तर प्रदेश इसको कतई बर्दाश्त नहीं पड़ेगा और हम लोग इसकी घोर भर्त्सना करते हैं। ये व्यवहार कतई एक्सेप्टेबल नहीं है। बड़े पद पे जो लोग बैठे हैं, देश के मंत्री हैं, उनको उनसे ऐसी उम्मीद नहीं की जा सकती, न उसको एक्सेप्ट किया जा सकता है। इनको इस्तीफा देना ही होगा।
तो देखा आपने किस तरह के बयानबाजी रही। कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष अजय कुमार लल्लू ने अलग बयान दिए और सपा नेता अभिषेक मिश्रा ने अलग बयान दिए। उनका कहना है कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार के जो लोग हैं वो लगातार पत्रकारों से अभद्रता कर रहे हैं, दोषी पाए जाते हैं, सवाल पूछा जाता है तो धमकी पर उतर आते हैं, गाली गलौज पर उतर आते हैं। पर सबसे बड़ी बात यह है कि पत्रकारों के साथ अभद्रता आज की नहीं है, ये बहुत पुरानी है, इसका इतिहास बहुत पुराना है। और इसमें केवल मैं यही नहीं कहूंगा कि केवल भारतीय जनता पार्टी के लोग ही ऐसा कर रहे हैं, इससे पहले भी अन्य पार्टियों के नेताओं द्वारा भी पत्रकारों के साथ बदसलूकी हुई है। पहले भी उनसे गाली गलौज करी गई है, पहले भी उनसे मारपीट की गई है, पहले भी उनके अंगरक्षकों के द्वारा बदतमीजी की गई है पत्रकारों के साथ। ये पहला मामला नहीं है, इसके पहले भी बदतमीजी की गई है। पर सबसे बड़ी बात है कि राजनीतिक उद्देश्य के तहत विपक्ष बयानबाजी करते हैं, पर पत्रकार के लिए खड़ा कौन होता है? सबसे बड़ा मुद्दा तो यही है कि जब किसी पत्रकार के साथ अभद्रता होती है तो कौन सा राजनीतिक चेहरा वहां पर पहुंच जाता है उनका समर्थन करने के लिए? बयानबाजी कर दी, खानापूर्ति हो गई। नहीं, अगर आपका सरोकार पत्रकारिता से है, अगर आपको लगता है कि लोकतंत्र के चौथे स्तंभ पे हमला हो रहा है, बदतमीजी हो रही है, अभद्रता हो रही है, तो आपको उसके समर्थन में आना पड़ेगा, आपको लड़ना पड़ेगा। क्योंकि पत्रकार अगर लोकतंत्र का चौथा स्तंभ है तो इसके साथ ही वो समाज का एक अंग भी है, वो उन्हीं जनता के नुमाइंदे हैं जो जनता की सेवा करते हैं, वो अलग नहीं है, है तो जनता के ही अंग, है तो जनता ही। तो एक उनको जनता मान के ही कम से कम उनके साथ जो गलत हो रहा है उसके लिए आवाज उठा ली जाए। पर उठाई जाती केवल बयानबाजी, केवल अपना उद्देश्य क्लियर हो और सरकार को घेरने का मौका मिले घेर लो, बयानबाजी करके खत्म कर लो। और जब अपनी सरकार होती है तब अलग जवाब दिया जाता है, तब दूसरा विपक्ष जो होता है वो बयान भी यही करता है। पर यहां पर कोई भी पत्रकारों के लिए लड़ता नजर नहीं आता। लोकतंत्र का चौथा स्तंभ पहले भी निशाना बनाया जाता रहा है, आज भी निशाना बनाया जाता है। पर कहीं ना कहीं यहां पर जो पत्रकारों हैं उनमें भी एकता का कमी है, एकता की कमी है। तभी हम भी अपने भाइयों के लिए खड़े नजर नहीं आते हैं, हम भी वो खबरों को नहीं चलाते हैं जिनमें पत्रकारों के साथ गलत होता है। जब हम उनके साथ खड़े नहीं होते हैं तो फिर उनको मजबूरन समझौता करना पड़ता है, क्योंकि जहां एकता होती है वहां समझौते की बात ही नहीं उठती है, तो वहां दूसरे पक्ष को झुकना पड़ेगा। पर जहां अगर एकता नहीं होगी तो मजबूरन हमको ऊंचे रसूख वाले लोगों के सामने अपने आप को समझौता करना पड़ जाता है।
मैं एक कलम के सिपाही होने के नाते हमेशा ये बात रखता हूं कि हर आदमी के लिए मीडिया खड़ा रहता है, चाहे वो सत्ता पक्ष हो, चाहे शासन हो, चाहे प्रशासन हो, चाहे पुलिस हो, चाहे आम जनता हो, हर समस्या के लिए, हर जन समस्या के लिए पत्रकार खड़ा होता है। तो पत्रकारों के लिए कौन खड़ा होता है? कोई खड़ा नहीं होता। तमाम बातें की जाती है, पत्रकारों को व्यवस्था दी जाएगी, पत्रकारों को कोरोना, अगर मैं कोरोना के समय में उन्होंने रिपोर्टिंग की है तो कोई समस्या होगी, मांग मांगने के बाद तब कहीं जाके कुछ एक लाख का चेक दिया जाता है, वो भी गिने चुने पत्रकारों को जिनकी गिनती है, जो मान्यता प्राप्त है, जिनका नाम है। पर जो फील्ड पर दौड़ते हैं, जो अपना खून पसीना बहाते हैं, जो सही एक धरातली पत्रकारिता जो करते हैं, उनका कोई नाम ही नहीं होता। और तमाम ऐसे चेहरे कोरोना के समय चले गए जिनको आज तक कुछ नहीं मिला। क्यों नहीं मिला? क्योंकि हमारे पत्रकार संगठन है, उनकी व्यवस्था ही अलग है। वो मान्यता वाले पत्रकार को मान्य पत्रकार मानते हैं, बाकी जब ठीक है। तो यहां पर जो राजनीति है वो केवल दोहरी नहीं है, ये दोहरी राजनीति हमारे संगठनों में भी है। हम अपने आप को बाहुबली दिखाते हैं, पर इन्हीं बाहुबली के बीच में कुछ लोग ऐसे हैं जो अपने ही कैडर को, अपने स्तर को नीचे करने का प्रयास करते हैं, अपने साथियों की बुराई करके, अपने साथियों को अपमानित करके। पर उनको यह नहीं समझते हैं कि आते तो वो एक ही जमात के हैं, और वो जमात है पत्रकारिता, यानी लोकतंत्र का चौथा स्तंभ यानी पत्रकारिता। जमात तो हमारी एक ही है, पर उस जमात को कोई ध्यान नहीं देना चाहता, ना कोई ना कोई आदमी और ना कोई संगठन और ना कोई बुद्धिजीवी और ना कोई पत्रकारिता के बड़ा नेता जो समझे कि हाँ पत्रकारिता का दर्द क्या है। सबसे बड़ी बात है कि तमाम लेटर, तमाम विज्ञापन, तमाम विज्ञप्ति के बावजूद केवल आश्वासन मिलते हैं, और अगर सुनवाई होती भी है तो कुछ एक व्यवस्था लागू कर दी जाती है, वो भी कुछ गिने चुने पत्रकारों के लिए। मैं मानता हूं पत्रकारिता के आड़ में तमाम लोग असामाजिक तत्व भी है जो इसका लाभ उठा रहे हैं, पर ऐसे लोगों की गिनती भी की जा सकती है जो शुद्ध स्तर पर धरातली पत्रकारिता कर रहे हैं, जनता के लिए काम कर रहे हैं। आम जनता अगर परेशान होती है तो सबसे पहले या वो शासन के पास जाती है या किसी अपने पत्रकार मित्र को फोन लगाती है कि भाई ऐसी समस्या है, इसमें मेरा सहयोग करो, इसको दिखाओ। क्योंकि जनता को ही पता है जब तक पत्रकार दिखाएगा नहीं कि समस्या का हल जल्दी नहीं होता है। ये पत्रकार ही वो कड़ी होती है जो आम समस्याओं के लिए एक जरिया बनती है, जो जरिया जो एक आम जनता से शासन तक जाता है। जब पत्रकार कोई खबर दिखाता है तभी आम जनता पर बैठे जो बड़े ऊंचे रसूख पर बैठे लोग भी उस घटना का, उस मुद्दे का, उस मामले का संज्ञान लेते हैं और उसका निराकरण करते हैं। तो पत्रकारिता कहां शुरू होती है और कहां खत्म होती है ये सब जानते हैं। आज अगर पत्रकारिता का जिस तरह से अभद्रता हो रही है तो निश्चित रूप से ही ये समाज के हर उस अंग के साथ गलत हो रहा है जो पत्रकारिता से कुछ उम्मीद रखता है। अगर आज पत्रकारों के साथ आप नहीं होगे तो कौन होगा? क्योंकि आप, आपके लिए भी पत्रकार हमेशा दिन और रात तैयार रहते हैं। क्या आप चाहते हैं कि आपको सुबह अगर अखबार मिले तो खाली मिले? क्या आप चाहते हैं मैगजीन आए खाली आए? क्या आप चाहते हैं इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में आपके सामने कुछ ना मिले? तो करता पत्रकार ही है, कोई अलग से छप के नहीं आता है। ये पत्रकार ही होते हैं जो सब खबरों को एकत्र करते हैं और आम जनता को देते हैं, तभी तो इनको खबरनवीस कहा जाता है। ऐसे ही खबरनवीस नाम नहीं दिया जाता है। खबरनवीस का अर्थ होता है खबरों को पहुंचाने वाला, एकत्र करने वाला और जनता के बीच उसको दिखाने वाला, वही खबरनवीस कहलाता है। पर आज इन खबरनवीसों के साथ क्या हो रहा है किसी को पता ही नहीं है, और जिनको पता भी है तो क्योंकि ऐसे शांत बैठे हैं कि उनको कोई जानकारी नहीं है कि क्या हुआ है क्या नहीं हुआ है। जो आज का मामला हुआ है ये मामला कोई पुराना नहीं है, इसके पहले भी ऐसे तमाम मामले होते रहे हैं जहां पर Ajay Mishra Teni को कहा जा रहा है कि उन्होंने अभद्रता की। यह, ये अभद्रता करने वाले Ajay Mishra Teni पहले आदमी नहीं है, इसके पहले भी तमाम ऊंचे रसूख वाले और नेताओं द्वारा पत्रकारों से अभद्रता की गई है। तो अगर दोषी ये है तो दोषी वो सारे लोग भी हैं जिन्होंने पत्रकारों के साथ अभद्रता की है, उनके गरिमा के साथ खराब व्यवस्था की है। सबसे बड़ी बात यह है कि आज अगर हम अपने पत्रकारों के लिए साथ खड़े नहीं होंगे तो आने वाले समय में भी इस तरह की व्यवस्थाएं होती रहेंगी। कौन देखेगा इन व्यवस्थाओं को? हम सरकार से तमाम वादे करते, सरकार हमसे तमाम वादे करती है, तमाम पत्रकार संगठन तमाम तरह के ज्ञापन देते हैं, तमाम चीजों को कहते हैं कि इन चीजों को व्यवस्थित करो, पर केवल केवल आश्वासन मिलता है। आज हम अगर बात करें तो कोई ना कोई ऐसा नियम तो बने कि जो नियम अगर डॉक्टरी में क्लिनिक के लिए लागू होता है कि अगर डॉक्टर के साथ अभद्रता होती है तो उनको फलानी धारा, उनको फलाने आईपीसी में पाबंद किया जाता है, उनके ऊपर कार्रवाई की जाती है। अगर कोर्ट परिसर में आप करते तो आपके साथ कार्रवाई की जाएगी, सरकारी कर्मी के साथ अगर आप करोगे तो आपके साथ कार्रवाई की जाएगी। फिर पत्रकारों के साथ ऐसे कोई व्यवस्था क्यों नहीं बनती है, ऐसा कोई कानून क्यों नहीं बनता है कि अगर पत्रकारों के साथ अभद्रता की जाएगी तो आप फलाने कानून की धारा के तहत दंडात्मक कार्रवाई आपके साथ की जाएगी। इसकी तरफ इसका कानून बनाने वाला कौन है? तमाम आश्वासन मिलते हैं, तमाम बातें की जाती हैं, चाहे केंद्र स्तर पे हो चाहे राज्य स्तर पे हो, पर होता भाई ये मामला ढाक के तीन पात। पत्रकारों की सुरक्षा के लिए, पत्रकारों की गरिमा के लिए, पत्रकारों के भले के लिए, लाभ के लिए, कल्याण के लिए कोई भी कानून नहीं बनाए जाते। मिलती है तो केवल आश्वासन, जो कभी विपक्ष देता है तो कभी सत्ता पक्ष देता है, तो कभी शासन में बैठे बैठे लोग देते हैं।
पर इस बात को लेकर हमको आज समझना होगा, क्योंकि आपको पत्रकारों का अगर आप सम्मान नहीं करते हैं तो आप लोकतंत्र के चौथे स्तंभ का सम्मान नहीं कर रहे हैं। आप पत्रकारों से अभद्रता कर रहे हैं, इसका अर्थ है कि आप समाज के उस अंग से अभद्रता कर रहे हैं जो अंग लगातार अपने कामों से आम जनता के बीच आपकी मौजूदगी को दर्शाता है। अगर हम पत्रकार ही नहीं होंगे तो आप जो कहोगे वो लोगों तक कैसे पहुंचेगा, चाहे प्रिंट के माध्यम से हो, चाहे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के माध्यम से हो। पर सबसे बड़ी बात यहां पर यह होती है कि अगर आप हैं तो हम भी हैं, और हम हैं तो आप भी हैं, और अगर हम नहीं हैं तो आप भी नहीं हैं, क्योंकि आपको दिखाने वाले हम हैं। अगर कहीं आपका रसूख है तो कहीं हमारा भी रसूख है, अगर कहीं आपकी भूमिका है तो कहीं हमारी भी भूमिका है, अगर कहीं आपकी क्षमता है तो कहीं हमारी भी क्षमता है, कहीं आपका रसूख है तो कहीं हमारा भी रसूख है। और इस बात को हर एक इंसान को समझना होगा जो पत्रकारिता के स्तर को गिराने का प्रयास कर रहा है, जो पत्रकारों के साथ अभद्रता कर रहा है, जो पत्रकारों के साथ गाली गलौज कर रहा है, जो पत्रकारों के साथ बदसलूकी कर रहा है। हमने देखा पहले भी तमाम तरह के लोग रहे, अगर उनको पत्रकार का क्वेश्चन अच्छा नहीं लगा, सवाल अच्छा नहीं लगा, तो आदमी नो कमेंट्स कह के चला जाता है। पर इस तरह की अभद्रता करना क्या जरूरी होता है? क्या एक लोकतांत्रिक पद पर बैठे लोगों, लोग के लिए, किसी इंसान के लिए इस तरह से पत्रकारों से बदसलूकी करना अच्छा है? क्या ये उनको शोभा देता है? अगर आपको सवाल पसंद नहीं आया, आप सवाल का जवाब देना नहीं चाहते हैं, तो आप नो कमेंट कह के जा सकते हैं। कोई पत्रकार आपसे दोबारा सवाल नहीं पूछेगा कि आपको अगर उस पर बयान नहीं देना मत बोलिए, पर कम से कम पत्रकार बंधुओं के साथ अभद्रता तो मत करिए, उनके साथ गाली गलौज तो मत करिए, धक्का मुक्की तो मत करिए। इससे हमारा तो मान मर्दन होता ही होता है, साथ में आपका भी मान मर्दन होता ही है, क्योंकि आप भी दिखाए जाते हो कि आप किस तरह से लोकतंत्र के चौथे स्तंभ के साथ अभद्रता कर रहे हैं। तो सबसे बड़ी बात यह है कि अगर आप हमारे साथ कर रहे हैं तो वही आपके साथ भी होगा। अगर कहीं ना कहीं हमारी गरिमा को ठेस पहुंचेगी तो कहीं ना कहीं आपकी मर्यादा को भी ठेस पहुंचेगी। अगर कहीं नुकसान हमको होगा तो उससे कहीं ज्यादा नुकसान आपको भी होगा। और ये बात छिपी नहीं है, ये बात पहले भी कई बार प्रदर्शित हुई है और कि पहले भी कई बार सिद्ध हो चुकी है। पर इस बात को कब तक लोग समझेंगे, ये अप-, अपने आप में अभी भी यक्ष प्रश्न है।
क्योंकि अगर आप पत्रकार के साथ गर्मा से पेश आते हैं तो पत्रकार ही हमेशा आपसे गर्मा से पेश आता है। वही आपकी प्रेस कॉन्फ्रेंसिंग को, वही आपकी खबरों को, वही आपके कार्यक्रमों को, वही आपके अच्छे कामों को दिखाने के लिए उत्तरदायी होता है और हमेशा दिखाता है। अगर उसने आपसे जुड़ा कोई सवाल पूछ लिया है तो आप अगर जवाब देना चाहें तो जवाब दे और ना देना चाहें तो आप जा सकते हैं, पर आपको पत्रकार के साथ इस तरह से अभद्रता और धक्का मुक्की गाली गलौज करने का कोई अधिकार नहीं है। अगर आप लोकतंत्र के एक अंग हैं तो आपके साथ जो सवाल पूछ रहा है, जो आपके साथ चल रहा है, वो खबरन बीस भी लोकतंत्र का ही एक अंग है, वो भी आपसे जुदा नहीं है। अगर समाज के प्रतिनिधि आप हैं तो वो भी समाज का ही प्रतिनिधि है। अगर समाज के लिए आप काम करते हैं तो वो भी समाज के लिए ही काम करता है। अगर समाज के लिए आप चिंतित हैं तो वो भी समाज के लिए ही चिंतित है। अगर समाज के लिए आप दिन रात जागते हैं तो वो भी समाज के लिए दिन रात जागता है। और अगर आप समाज के न्याय के लिए लड़ते हैं तो वो भी समाज के लिए न्याय के लिए लड़ता है, क्योंकि वो ही वो कड़ी होता है जिससे आम जनता से शासन से सत्ता तक का सफर तय होता है। वही कड़ी होता है जिससे आम जनता की बात ऊंची तक पहुंचती है, तभी उस बात का निराकरण होता है। तो सबसे बड़ी बात है कि इस तरह से अगर आपको सोचना है कि हमको पत्रकारों से कैसे पेश आना है तो आपको ये सोचना पड़ेगा। आपको उस गरिमा का, उस लोकतंत्र के चौथे स्तंभ का ख्याल रखना होगा। जब तक आप समझेंगे नहीं, जब तक आप देखेंगे नहीं, तब तक आपको इस बात पे कोई अफसोस नहीं होगा। मैं यहाँ पर यह नहीं चाहता हूँ कि किसी आदमी का कोई नुकसान हो, पर मेरा हमेशा ऐसे उद्देश्य रहा है कि कोई भी आदमी हो जो बड़े पद पे हो, बड़े रसूख पे हो, बड़ा नेता हो, बड़ा अभिनेता हो, वो हमेशा से ही समाज के लोकतंत्र के चौथे स्तंभ का सम्मान करे। अगर उसका सम्मान भी नहीं कर पा रहा है तो कम से कम अपमान भी मत करे, क्योंकि जब तक आप अपमान करोगे, जब जब आप उसको ठेस पहुंचाओगे, तब तक आपका भी मान मर्दन होगा। अगर पत्रकारिता का नुकसान होगा, पत्रकारिता अभद्रता की जाएगी, तो कहीं ना कहीं आपकी मर्यादा, आपकी गरिमा, आपके स्तर, आपके रसूख को भी ठेस पहुंचेगी। वो आपके भी नकारात्मक परिणाम देगा। अकेले पत्रकार को नुकसान नहीं होगा, यहाँ नुकसान आप भी उठाएंगे और शायद पत्रकारिता की गरिमा से ज्यादा नुकसान आपको होगा, और ये पहले कई बार सिद्ध भी हो चुका है। तो इस बात को समझते हुए हमेशा ये मानिए कि जिस तरह से अगर हम पत्रकारिता को सहयोग कर रहे हैं, वो सहयोग को हमेशा बनाए रखें। जब तक आप सहयोग नहीं बनाएंगे, जब तक आप पत्रकारों को अपने हृदय में नहीं रखेंगे, पत्रकारों के साथ सम्मान नहीं करेंगे, तब तक हमेशा आपकी मान मर्यादा का भी मर्दन होता रहेगा। क्योंकि अगर पत्रकारिता का एक स्तर है तो स्तर एक नेतागिरी का भी है, राजनीति का भी है। और सबसे बड़ी बात यह है कि आपको इस जगह पर एक प्रश्न का उत्तर देना होगा और मेरा प्रश्न हर उस राज्य सरकार से है, हर उस प्रतिनिधि से है, हर उस राजनेता से है, हर उस अभिनेता से है और हर उस आदमी से है जिसका सीधा सरोकार, सीधा जुड़ाव पत्रकारिता से है, पत्रकार से है। जो Ajay Mishra Teni ने किया, अभद्रता की, वो पहला मामला नहीं था। उससे पहले भी तमाम राजनीतिक हस्तियों द्वारा इस तरह के मामले किए गए। तो केवल दोषी वो नहीं है, दोषी तमाम वो लोग हैं जिन्होंने इस तरह के घटनाओं को अंजाम दिया, जिन्होंने पत्रकारों के साथ अभद्रता की। पर यहां पर प्रश्न यह है कि सब लोगों के लिए कानून आता है, सब लोगों के लिए बात की जाती है, सब लोगों के लिए दिशा निर्देश होते हैं, चाहे राज्य कर्मी हो, चाहे सरकारी कर्मी हो, चाहे बैंक कर्मी हो, चाहे स्वास्थ्य कर्मी हो, चाहे वकील हो। पर यहां पर पत्रकारों के लिए कोई कानून क्यों नहीं आता? पत्रकारों की सुरक्षा के लिए कोई आईपीसी की धारा क्यों नहीं होती? और पत्रकारों के साथ अगर कोई उत्पीड़न करता है, कोई उनको साथ अभद्रता करता है, बदसलूकी करता है, गाली गलौज करता है, हमला करता है, तो उसके खिलाफ केवल आईपी की सामान्य धाराएं क्यों लगती है? ऐसी कोई अलग से धारा, ऐसा कोई कानून क्यों नहीं बनाया जाता जिससे पत्रकारों की भी सुरक्षा हो सके, जिससे समाज को एक संदेश जा सके कि नहीं, अगर पत्रकार समाज के चौथे स्तंभ है, लोकतंत्र के चौथे स्तंभ है, तो ये भी सम्मान के हकदार हैं कि पत्रकार सबके लिए खड़ा होता है, चाहे राजनेता हो, चाहे अभिनेता हो, चाहे आम जनता हो। पर होता वही है जब पत्रकार के साथ कुछ हमला होता है, कोई बदसलूकी होती है, तो केवल राजनीतिक बयानबाजी होती है, समर्थन में कोई नहीं आता। पर हम अपने इस कार्यक्रम के माध्यम से राज्य सरकार से, केंद्र सरकार से, तमाम उन लोगों से पूछना चाहते हैं कि अगर पत्रकार आपके लिए खड़ा है तो आप पत्रकार के लिए कब खड़े होंगे और पत्रकारों की सुरक्षा के लिए कब कानून बनाएंगे जिससे एक पत्रकार भी अपने मौलिक अधिकार, अपने मानवाधिकार के तहत एक सुरक्षित, स्वस्थ और सम्मानपूर्ण जीवन को जी सके और आपकी खबर जिस तरह खबरनवीस की तरह करता है, हमेशा करता रहे। तो आज के हमारे इस मुद्दे में इतना ही। अगली बार किसी ज्वलंत मुद्दे के साथ फिर होगी मुलाकात। तब तक नमस्कार।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।